एक्सरसाइज 6.2 का क्वेश्चन नंबर 7 है। इसमें कह रहा है using BPT theorem prove that a line drawn through the midpoint of one side of a triangle parallel to another side bisects the third side. देखो मैं बताता हूँ क्या कह रहा है इसमें। इसमें कह रहा है यूजिंग BPT theorem. देखो ये जो फिगर था ये दिया नहीं था, ये मैंने बनाया है, इस, इस क्वेश्चन में दिया हुआ नहीं है, आपको बनाना पड़ेगा। इसमें कह रहा है prove that a line draw through the mid point of one side of a triangle. देखो ये कोई एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल का कोई वन साइड ले लिया मैंने जो मिड पॉइंट है, ये डी पॉइंट ले लिया मान लो मैंने, है ना, ठीक है। ये मिड पॉइंट है इस साइड का, इसमें यही कह रहा है जो mid point of the side of a triangle, side of a triangle mid point है, यहाँ से एक लाइन है, ठीक है। तो ये लाइन मान लो मैंने यहाँ पर ई ले लिया। तो अब क्या है, mid point of a triangle parallel to another side, parallel to another side, मतलब ये जो है ये दोनों क्या है, पैरेलल है। तो मतलब गिवन आपका ये है, ये जो डीई है ये पैरेलल है बीसी का, इतना सा है। उसके बाद देखो एक चीज और, इसमें एक चीज और कहा है जिसमें कह रहा है ये मिड पॉइंट है, डी मिड पॉइंट है। तो अगर डी मिड पॉइंट होगा तो ये A D equal B D हो जाएगा, है ना, A D equal B D, ये भी आपका गिवन ही है। क्यों है? क्योंकि D is the mid point. आप ये लिख दो। ये देखो इतना सा हमने क्वेश्चन से ही फाइंड आउट कर लिया है, इतना सा आप जो हमने लिखा है ये स्टेटमेंट, ये पूरा का पूरा क्वेश्चन से ही लिखा है हमने। तो डी इसका मिड पॉइंट है। अब आगे देखो पैरेलल टू अनदर साइड, ये अनदर साइड का पैरेलल है, तो बाइसेक्ट द थर्ड साइड, मतलब ये करे इसका जो ये थर्ड साइड है, ये फर्स्ट साइड, ये सेकंड साइड है, ये जो थर्ड साइड है इसको ये बाइसेक्ट करती है, मतलब आपको ये प्रूव करना ये इक्वल टू ये है ना, मतलब A E equal to E C. तो आप लिख दो यहाँ पर टू प्रूफ, टू प्रूफ आपको क्या करना है, प्रूफ करना है आपको A E equal to E C, ये चीजें आपको प्रूफ करना है। तो बहुत ही इजी सा कॉन्सेप्ट है। पहले हमने क्वेश्चन पढ़ा, क्वेश्चन को रीड करते करते ये फिगर भी बना लिया, उसके बाद जो इसमें प्रूफ करना है क्या दिया है वो सब कुछ लिख लिया। फिर मैं एक बार बताता हूँ, कह रहा है यूजिंग BPT theorem, इसमें BPT theorem का यूज करना है। पहले फिगर समझते हैं। Prove that a line draw through the mid point of one side of a triangle. कह रहा है एक साइड ट्रायंगल है, मतलब एक कंप्लीट ट्रायंगल है, ट्रायंगल के एक साइड पे एक कोई मिड पॉइंट है, तो मैंने डी एक मिड पॉइंट ले लिया, और यहाँ से जो लाइन ड्रॉ कर रही है वो ये दोनों अनदर साइड का पैरेलल है, ठीक है, इसका पैरेलल है। तो आपको ये प्रूफ करना है sides bisect the third side, मतलब ये साइड को, ये थर्ड साइड को ये बाइसेक्ट करती है। बाइसेक्ट का मतलब होता है दो इक्वल रेशियो में डिवाइड करना, मतलब ये साइड इक्वल टू, मतलब इतना इक्वल टू इतना, आपको ये चीज प्रूफ करना है, ए इक्वल ई सी। बस इतना सा क्वेश्चन कह रहा है। तो इसमें क्या रखा है जी, यूजिंग BPT theorem. आपको इसमें क्या करना है, BPT theorem का यूज करना है। तो सबसे पहले देखो आप लिखोगे इन ट्रायंगल ए बी सी। देखो ए बी सी ट्रायंगल में जो डी ई है ये पैरेलल है बी सी का, और ये क्या है, गिवन है आपका, है ना, ये गिवन है। तो अगर ये गिवन है तो आप इसमें BPT theorem यूज कर सकते हो। तो by BPT theorem, BPT theorem क्या कहती है, जो अगर ये दोनों, ये किसी ट्रायंगल में अगर दो, एक साइड का एक लाइन बीच में पैरेलल होता है तो इसके जो दोनों साइड का जो रेशियो होता है वो आपस में इक्वल होता है। तो मैं लिख सकता हूँ A D by B D, यहाँ से मैं लिख सकता हूँ A D by B D equal to A E by A E by E C, ठीक है, ये चीजें मैं लिख सकता हूँ। अभी देखो, अभी, अ, आपको क्या करना है, बस आपका सवाल लगभग सॉल्व भी हो गया। देखो यहाँ पर ए डी, देखो A D equal to B D है, है ना, यहाँ पर ये गिवन है ना A D equal to B D, तो यहाँ पर आप क्या करोगे, ए डी रहने दो और ये बी डी की जगह पर देखो बी डी की जगह पर ए डी पुट कर सकता हूं मैं, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ ए डी पुट कर देता हूँ, इस बी डी की जगह पर ए डी पुट कर दिया मैंने, equal to A E by E C. यहाँ पर आप साइड में लिख दो जो, अ, आपने A D equal B D इसका यूज किया है, ठीक है, ये आपने यूज किया था। अब देखो यहाँ से ये और ये कैंसिल हो गया, तो यहाँ पर तो कंप्लीट वन बाय वन बचे गया है ना, तो ये आ गया one equal to A E by में ई सी, यही बचा, नीचे में वन भी कर दो आप। अब आप इसे क्या करो, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दो, तो क्रॉस मल्टीप्लाई अगर करोगे तो ए ई को वन से करोगे तो ये ए ई रहेगा, ठीक है, ए को वन से करोगे तो ए ही रहेगा, और आप ये ई सी को वन से करोगे तो ई सी ही रहेगा, ठीक है, ई सी। तो यही तो आपको प्रूव करना था, देखो ना, to proof A equal E C, A equal E C, मतलब आपको ये प्रूफ करना था ये जो, ये जो साइड है ना, ये इसको, ये जो लाइन है इस साइड को बाइसेक्ट करती है, मतलब इसको एक दूसरे को इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती है, तो इतना ए इक्वल ई सी हो जाएगा, ठीक है। तो यही आपको प्रूव करना था, ये और आपका प्रूफ हो चुका है। तो यहाँ पर आप लिख दो क्या, हेंस प्रूव्ड, ठीक है। बहुत ही इजी सा क्वेश्चन था ये, आपको इजीली समझ में आ गया होगा। तो इसका जो क्वेश्चन नंबर टेन है, सॉरी सेव एट्थ है, वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बता देता हूँ। तो क्वेश्चन नंबर एट है, इसमें कह रहा है जी using converse of BPT theorem, इसमें जो है इस ट्रायंगल, इसमें भी नहीं दिया हुआ, ये मैंने बना रखा है, इसमें BPT theorem का कन्वर्स यूज करना है, उल्टा जो हमने सिक्स, Theorem 6.2 पढ़ा था। Prove that the line joining the mid point of any two sides, of any two sides, मान लो ये दो साइड पे ना मिड पॉइंट है, इसमें गिवन है, ये जस्ट उसका अपोजिट है जो अभी हमने क्वेश्चन नंबर सेवन करा था। देखो तो इसमें क्या है, ये मिड पॉइंट है दोनों, मतलब ये मान लो डी है और ये ई है, तो ये और ये इसमें कह रहा है मिड पॉइंट है, ठीक है। किसी ट्रायंगल का जो दो साइड में दो दोनों साइड पर एक एक मिड पॉइंट है, तो ये मिड पॉइंट दे दिया मैंने, ये एक लाइन दे दिया, ठीक है। इसमें कह रहा है जो mid point of any two sides of a triangle is parallel to the third side, आपको ये प्रूफ करना है जी ये जो डीई है ये पैरेलल है बीसी का, ये चीज आपको प्रूव करना है। इसमें कह रहा है ना using converse of BPT theorem, converse of BPT theorem का आपको यूज करना है। Prove that the line joining the mid point, ये दोनों साइड का जो मिड पॉइंट है ना, any two sides, any two sides पे जो मिड पॉइंट है, जो लाइन ज्वाइनिंग है, लाइन ज्वाइन किया हुआ है और दो साइड के ट्रायंगल के दोनों साइड्स में है, ठीक है, दोनों ये मिड पॉइंट है, ठीक है। मिड पॉइंट का मतलब ये इक्वल टू ये होगा और ये इक्वल टू ये है, ठीक है। मतलब इतना सा ए डी इक्वल, मतलब अब मैं लिख, लिख ही देता हूँ, गिवन है आपका क्या है, गिवन है आपका A D equal to B D, ठीक है, A D equal to B D और A E equal to E C, ठीक है, ए इक्वल टू ई सी। ये क्यों है, क्योंकि D and E are mid point, mid point of side of side A B and A C, ठीक है। इतना सा मैंने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। ये चीज दिया हुआ आपको, तो, अ, आपको क्या प्रूफ करना है इसमें, तो आपको प्रूफ करना है क्या है, प्रूफ दैट, प्रूफ दैट आपको प्रूफ क्या करना है, जो डीई जो है वो बीसी का पैरेलल है, तो डीई जो है वो parallel to BC, DE parallel to BC, ये आपको प्रूफ करना है, ठीक है। तो देखो इसमें क्या करना है आपको, ये कैसे आप प्रूफ कर सकते हो, ये तभी प्रूफ कर पाओगे आप जब आपका ये सॉल्यूशन आ जाएगा। क्या, A D by B D equal to A E by E C. अगर ये, ये स्टेटमेंट आ जाएगा तो आप Convers of BPT theorem से आप ये कह सकते हो ये डीई जो है ये बीसी का पैरेलल है। तो कैसे भी करके हमें ये स्टेटमेंट आपको यहाँ पर लाना है। देखो ये, ये दोनों पैरेलल तो है नहीं, अगर पैरेलल होता तो डायरेक्ट हम BPT theorem लगा देते, लेकिन पैरेलल नहीं है, इसमें प्रूफ करना है आपको पैरेलल। तो प्रू-, पैरेलल प्रूफ करने के लिए एक ही, अ, आपके पास रूल है जो आपको इसे Convers of BPT theorem, अ, जो है यूज करना पड़ेगा। मतलब जो इसमें अगर A D by B D आ जाए और ए ई बाई ई सी आ जाए तो हम कह सकते हैं ये दोनों लाइन आपस में पैरेलल है, इतना सा अगर आपने ले आया तो ठीक है। ये आपने Theorem 6.2 में पढ़ा होगा और, अ, मैं इस वीडियो के नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में आपको उनका लिंक दे दूंगा, आप जरूर देख लेना, ठीक है। अ, दोनों थ्योरम का लिंक दे दूंगा मैं, दोनों थ्योरम को आप देख लेना तो, अ, इजीली समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो अब क्या करना है, देखो यहां से अब क्वेश्चन होगा आपका स्टार्ट। तो देखो यहां पर क्या है, A D equal B D है, इसी का हेल्प लेकर के आपको करना है। देखो मैं अभी आपको एक चीज बताता हूं क्या है, ये A D equal B D है तो मैं, अ, A D equal B D ये क्या है, गिवन है। अगर ये गिवन है तो आप A D by B D equal to one लिख सकते हो। कैसे, A D equal to B D equal to one ये मैंने क्यों लिख दिया, कैसे लिख दिया, क्योंकि देखो आप खुद देखो, अगर मैंने, अ, यहाँ पर A D by B D equal to one लिखा है तो इसके नीचे वन करके अगर आप इसे क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो A D equal B D ही तो आएगा, A D equal B D ही तो आएगा, A D equal B D, इसी से मैंने ये, ये स्टेटमेंट लिख दिया, ठीक है। आपको समझ में आया होगा ये मैंने क्यों लिखा है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ से नेक्स्ट क्या है, A D equal B D है, उसी सिमिलरली क्या है, देखो सिमिलरली, सिमिलरली क्या है, ये ए ई इक्वल ई सी है, तो ए ई इक्वल ई सी है तो आप इसे भी ए ई बाय ई सी लिख सकते हो, इक्वल टू वन लिख सकते हो, वही वाला। इससे अगर आप इसके नीचे वन करके क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो ए इक्वल ए सी तो आएगा, ठीक है। तो आप ये आपका जो है दो इक्वेशन आ गया, देखो आपका ये फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है, और ये सेकेंड इक्वेशन। तो फर्स्ट और सेकेंड इक्वेशन को आप देखो, इस दोनों का आर एच एस क्या है, इक्वल है, तो एल एच एस भी इसका इक्वल हो जाएगा। तो आप क्या कह सकते हो, from equation one and two we get, equation one और टू को अगर आपने कंपेयर करा तो दोनों का आर एच एस इक्वल है, तो एल एच एस भी इक्वल हो जाएगा। तो आप क्या लिख सकते हो, A D by B D equal to A E by E C. मैंने आपको कहा था ना, अगर आपने ये स्टेटमेंट प्रूफ कर दिया A B, A B, A D by B D equal to A E by E C, अगर आपने ये स्टेटमेंट प्रूफ कर दिया तो आप by Convers of BPT theorem आप कह सकते हो D E parallel to B C. तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं बाय Convers of BPT, ठीक है, बाय Convers of BPT आप क्या कह सकते हो, जो ये जो डी ई है ये पैरेलल है किसका, बी सी का, और यही आपको प्रूव्ड करना था, ठीक है, यही आपको प्रूव्ड करना था। तो यहाँ पर क्या है, ये प्रूफ हो गया, ठीक है ना, यही आपको प्रूव करना था ना, proof D parallel to B C, D parallel to B C, यही आपको प्रूव करना था। तो बहुत ही ईजी सा कॉन्सेप्ट था, है ना, बस ये वाला कॉन्सेप्ट जो मैंने आपको बताया है इसको आप आ, समझ लेना। तो इस बहुत ही ईजी सा क्वेश्चन था ये, दोनों ही क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन और क्वेश्चन नंबर एट। तो I hope आपको ये दोनों ही क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।